प्रमे एक कथन किसी वृत की बराबर जिवाएं केंद्र पर बराबर कौन अंतरित करती है ग्यात है एक वृत जिसका केंद्र O है इसकी दो बराबर जिवाएं PQ और RS है सिद्ध करना है सिद्ध करना है कोण पी ओ क्यू बराबर कोण आर ओ एस उपत्ति त्रिभुच पी ओ क्यू तथा त्रिभुच आर ओ एस में सबसे पहले हम दोनों त्रिभुच में ओ पी बराबर ओ आर लेंगे यह जो दोनों रिखा काड़ है वहाँ एक ही विरित की त्रिज्जाएं हैं उसी तरह से हम लेंगे यहाँ पे दोनों त्रिभुच में ओ क्यू बराबर ओ एस यह भी जो है एक ही विरित की त्रिज्जाएं इसके बाद हमारे पास है पी क्यू बराबर आर एस जो की हमें ग्यात है अता हम यह कह सकते हैं कि त्रिभुच पी ओ क्यू सर्वांग सम है त्रिभुच आर ओ एस से यहां पे हमने सर्वांग सम नियम लगाया है भुजा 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 सर्वांग समता सर्वांग समता इस तरह से हमने दोनों त्रिभुच का सर्वांग सम भुजा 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 सर्वांग समता के नियम से इसे सर्वांग सम कहा इसी लिए कोण पी ओ क्यू बराबर है कोण आर ओ एस से अभी यहां पे हमने सर्वांग समता त्रिभुच के संगत भाग को बताया है सर्वांग सम सर्वांग समत्रिभुच के संगत भाग संगत भाग से हमने कोण पी ओ क्यू को बराबर बताया है कोण आर ओ एस से यही इस प्रमे में सिद्ध करना है